अनेक राज्यों में अभी चुनाव सामने आ रहे हैं, जिसमें हमारा एजेंडा क्या होना चाहिए?
हमारे तीन एजेंडा होने चाहिए। देखिए, पहला एजेंडा है विकास, दूसरा एजेंडा है तेज गति से विकास, तीसरा एजेंडा है सबके लिए विकास। बस यही हमारा एजेंडा है। देखिए, भाजपा अकेली पार्टी है जो विकास के मुद्दे पर देश के चुनाव को लेकर के गई है और हम देश की सभी राजनीतिक दलों को मजबूर करेंगे कि विकास की बात कीजिए, जनता जनार्दन की अपेक्षाओं की बात कीजिए और उसमें कौन क्या काम करता है, पहले आप कैसे करते थे, हम कैसे कर रहे हैं, तुलना कीजिए दोस्तों। हम कई गुना अच्छा कर रहे हैं, ज्यादा कर रहे हैं, तेज गति से कर रहे हैं और सामान्य मानवी को इसका फायदा नजर आ रहा है। भाजपा के कारण ही आज विकास एक महत्वपूर्ण चुनावी मुद्दा हो गया है। हम सबने भी पुरानी सारी बातें याद रखनी चाहिए। पहले की सरकारों में क्या था, अब क्या हुआ है। पहले रोड दे एक दिन में कितने बनते थे, अब कितने बनते हैं। पहले गांवों को बिजली कैसे पहुंचती थी, अब कैसे पहुंचती है। ये जब तक हम पुराना लोगों को याद नहीं कराएंगे तो नया ध्यान में नहीं आएगा। मध्य प्रदेश को ही लीजिए, आज से डेढ़ दशक पहले तक राज्य के लोगों को बीमारू राज्य होने का ताना झेलना पड़ता था और तब तो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ एक था। लेकिन आपने देखा अब छत्तीसगढ़ भी बीमारू के लिस्ट में नहीं रहा है, मध्य प्रदेश भी बीमारू के लिस्ट में नहीं रहा है। रमन सिंह ने इधर काम करके दिखाया, शिवराज जी ने उधर काम करके दिखाया और एक ही बात, विकास विकास विकास, लगातार विकास, तेज गति से विकास, सबके लिए विकास, इसी मंत्र को लेकर के चलिए। और मुझे विश्वास है कि जनता इस बदलाव को देख रही है। हमें बस जनता के पास पहुंचना है।